संगोश्टि की संकल्वना इसी कापासन की तरह पर सुभय के एक शुरुवात की दॉर में सुभाजी नद्वाना के साथ मौर्णिंग वाग पर निकले थे और उस यात्रा में एक पलां बनाया, एक उजना बनाया कि क्यों नैं इस संगोश्टि की जाए और समवेध्वनी संस्थान के गटन के बाद हम चाह रहे थे कि किसी ऐसे दिन से शुरुवात हो जो दिन अपने आप में विशेश यादगार बने मैं आदरनी मंच का ध्यान इस बात पर भी दिलाना चाहूंगा कि मैंने ओनलाइन जब जो अपलाई कर रह था मेरा सीय मैंने उसको अपना संस्थान का जो भी हमारा बाइलोस बने थे वो 15 अगस्त को उसको मैंने मेल किये थे और फाइनली अपलोड हमने 2 अक्टूबर को किये मेरे पास 11 अक्टूबर का इसका मेल आया हो सकता है वो दिन भी कोई विशेश दिन होगा मैं देख लूँगा उसको इंटरनेट पर लीजे साथ मतलब हमारी संवेद वनी संस्थान की संकल्पना 15 अगस्त के शाथ शुरुवात 2 अक्टूबर को हमारे पास थोड़े कुछ अब्जेक्शन आये विभाग से कि यह यह चीजे ठीक कर लिए तो रिवाइस करके गांधी जैनती पर हमने उनको मेल किये और अमिताब बचन के जन्दिन के दिन हमें इस सरकार की राजस्तान सरकार की ओर से यह मिल गया शोध निर्देश का गुरू आज ये मंच मैं बहुत देर से सूच रहा था कि मेरे दो तरह के गुरू यहां इस मंच पर हैं एक वे गुरू जो की रेकोर्ड में हैं विश्विद्या लएके मेरे उसके सारी चीजों के जिन्होंने मुझे विद्या वाचसपती यानि पेस्डी के उपाधी जिनके शोध निर्देशन में मिली एक वह गुरू जो हिंदी के बारे में कुछ नहीं जानने वाले को एक दीपक दिखा गया बीए तक मेरे हिंदी नहीं पड़ी और मैं अखिलेश चास्टा जी के पास योहीं चला गया बीए होने के बाद कि भाई साब मुझे क्या करना जाए कुछ समझ नहीं आ रहा और उस समय में एक स्कूल का जयापक था और जाने क्यों मेरे मन में ये था कि यार मुझे कुछ डाइवर्जन देना है तो मैं आपके पास गया अरण का है में हिंदी से कर ले और उस समय से पहले हिंदी नहीं पड़ी थी ये शुरुवात आपकी दिव हुई है तो एक तरह से हिंदी क्या मार्व प्रस्ट करने वाले और आगे के मुकाम तक पहुँचाने वाले दोनों गुरुवाप यहां उपसित हैं मैं दोनों को औरदाय से प्रणाम करता हूँ और चाहूँगा कि छोटा हूँ उम्र में अनुभव में काम में खुब मन से काम करूँगा खुब गुस्तागियां करूँगा तो जितनी जो चीजें समय समय पर आशिरवाद मिले खुब आगे बढ़ेंगे खुब आपका मालशन मिलेगा अभी एक पंक्ती आ रहे हैं मुझे अक्ये की यह दीप अकेला मद भरा मद माता इसको भी पंक्ती को दे दो हिंदी नहीं पड़ी थी अकेला दीप छोटा मोटा कभी कबार थोड़ी बहुत रोशनी से जल रहा था अखिलेश शास्क्राजी ने उसको उस दीप को उस आंडियों से संभाला और एक नई रास्ते एक पंक्ती पर लगाया मैं संभेट त्वनी संस्थान के ओर से खास्तोर से डॉक्टर वसीम खान और मैडम नीमा खान और आरंटी परिवार के समझ सदेश्यों का रदय से आभार व्यक्त करता हूं कि आपके सायोग के बिना ये संभूष्टी इस मुकाम पर किसी भी इस्तिती में नहीं आ सकते थी विभा के यहीं संस्थान मा विद्याले के डॉक्टर ओपी सुख्वाल साब को मैंने खूब परिशान किया पिछले आपको बता दूँ कि एक महीने में मैंने तीन यात्रा हैं यहां की किये तब यह संभूष्टी आज इस तितित तक आप आई है और मेरे मन में शंशय रहता था कि कोई चीज में चूक नहों वैसे यहां का प्रबंदन यहां का स्टाफ और यहां के सभी लोग बहुत सयोगी हैं यह कहा करते थे कि निश्चिंत रहिए मैं तरुन को भी याद करना चाहूंगा यहां प्रबंदन देखते हैं तरुन दादीज हमारा एक स्कॉलर तरुन पालीवाल है इसलिए थोड़ा कंफ्यूज हूँ तरुन ने बहुत सारी विवस्ता हैं संबाली और बाकी जो सहयोगी लोग हैं उन्होंने मैं संचालकों में पावना और मैडम नीशा जी का और साथियों का भी आभार व्यक्त करता हूँ आभार की इस रंखला में मैं वापिस सुबह से एक बार अपने को रोक नहीं पा रहा हूँ आदरने प्रोफेसर बियल चौधरी साब इतने बड़े पदपर रहने वाला व्यक्ति सहस्ता से इस बात के लिए हां करें कि मैं 100 किलोमेटर की यात्रा नभी नन्वाना की एक संगूष्टी में आने के लिए कर लूँगा ये मेरे लिए उनका आशिरवाद है यही बात मैं डॉक्टर इंदु शेकर तदपुरु जी के लिए कहूँगा राजस्तान साइट अकेडमी के अध्यक्ष रहे हैं बहुत राजस्तान पर और देशवर में उनका आना जाना होता है कहीं पुरुसकार सम्मानों से वो नवाजे जा चुके हैं चैपूर की उनको यात्रा करनी थी मेरा निवेदन था कि आप यहां पदा रहे हम यहां से आपको ट्रेन में बिठा देंगे और सहस्ता से उन्होंने स्विकार किया मैं उनके प्रतिवी क्रतक की हूँ क्रतक की हूँ आदरने गुरुवर प्रोफेसर केके शर्मा साथ के प्रती 86 वे वसंत में निराला और वसंत जैन वसंत पंचमी पर यहां आना साधारन दया हम मानें कि यदि हमारे परिवार में कोई 86 वर्ष का व्यक्ति हो और उसको आप कहे दें यार उदैपूर एक संगोष्टी में जाना है तो गर वाले रोग लेते हैं तो उन्होंने हमारी किसी सुविदा के लिए उन्होंने काया नहीं मैं करनूंगा तुम अपना दूसरा काम देखो यह जो उनका माजशन है आशिरवाद है और जो उनका स्नेयरस मिलता है उसी से यह पौधे कुछ आगे बढ़ते हैं डॉक्तर वसीम खान और नेमा खान जी का और सारे साथे गणों का विभाग में हमारी संगोश्टी के बारे में चर्चा राजकुमार व्याज जी नीता जी दो साथी हमारे आज किसी कारण से या नहीं पहुँच पाए दोनों किसी कोर्स और किसी विप्तिकत प्रोग्राम म क्या होगी देखिए इसमें कोई त्रूटी तो नहीं है बहुत सारी बातें विभाग में हम वहां करते थे और यह विभाग ऐसा विभाग है जब विश्विद्यालाय में छुट्टी भी हो जाती है तो भी हम वहां बैठके काम कर लेते हैं मुझे याद है इसी बीच में छ से दन्यवाद दूँगा बाई गजंद्र भीना को जब आप देख रहे हैं गजंद्र जी के यहां परसों तक देश भर के सो से अधिक विशिशक्य थे और उस संगोश्टी में आप सह संयोचक की भूमेका में थे मैंने गजंद्र जी से का दिन तो एक ही बात का है पर आना होते हैं पर कपासन के लिए मुझे जितना निविदन मैं जाता हूं कि लोग कैसे यहां पहुंचेंगे कहां रुकेंगे क्या होगा उन सारी चीजों के बीच इतनी लंबी यात्रा करके आये उनका भी मैं देश भर यानि शौरी देश भर नहीं प्रांथ वर के हमारे जैसे मैं यदि मोटी मोटी एगलिस मनाई मुझे पूरा ध्यान नहीं है कि पंजियत के समय दौहाद एक पाउंगा तब बता पाउंगा कि कितने हैं पर उदैपूर, चित्तोर, रासमन, भीलवारा, आजमेर, बासवारा, नागोर, डूंगरपूर और भी कहीं ऐसी जगह से हमार पास विद्यार्थी यहां है, मैं उन विद्यार्थियों से इस बात के लिए भी माफी मांगता हूं कि एक दिन की संगूष्टी मुझे थोड़ी पर्याप्त सी लगी, क्योंकि उन विद्यार्थियों के जितने पत्र यहां पढ़े जाने चाहिए थे, वो समय हम नहीं निक मैं आप लोगों का यह आशिरवाद मानता हूं कि आपने इतना स्नेय दिया, कपासन के मैं उन सभी वरिज जनों का, आदर्णिय शिव जी भाई साब, आदर्णिय गुरुवर राम नरण जी सर्मा साब, सोन जी पद्याय साब, तुल्छा साब, बूर साब, और दिन भर में इस संगोष्टी के इस दौर में अब यही कहना चाहूंगा, कि इस संगोष्टी के नहीं में सुभाय से लेकर साम तक जो कुछ अच्छा हुआ, वो आप सब की उपस्तिती, आपके आशिरवाद का परेणाम है, मित्रों के सहयों का परेणाम है, यदि कुछ छीत नहीं लग तो उन अशुविदाओं को उन बातों को दूर करेंगे और बहतर करने का प्रयास करेंगे, मैं पत्रकार बंधूं का बहुत आबारी हूँ, साधरन तया, इतना समय लोग नहीं दे पाते, आपको मैं बंदारी साथ को और मित्रों को सुभाय से आज हमारे बीच पाकर मैं ब दूल, राउन, नाम, बरत, भवार, आदी हमारे कई विद्यार्थी कई दिनों से लगे हुए थे, क्योंकि संगोष्टी करना एक विवाह करना जितना होता है, गर में एक विवाह समारो करा लीजिए, एक संगोष्टी करा लीजिए, कई तरह की पातें, कई तरह की तयारिय और मन में एक संशय हर समय रहता है कि कुछ ठीक होगा या नहीं ये मेरी पहली संखोष्टी भी नहीं है मैं इससे बड़ी संख्या की संखोष्टियां करवा चुका हूँ सो छोटी सी एक जानकारी के लिए बतादू कि वर्ष 2016 में मैं उदाइपूर के एक संखोष्टी की थी और मैंने उसमें उस प्राणपण से हम लोग विभाक के लोग लगे थे कि चाउदा राज्यों के लोगों की उपस दिती थी और वो चाउदा राज्य केवल राजस्थान या उसके पडोसी राज्य नहीं थे उसमें मनिपूर, केरला, हैदराबाद, गोवा तक से हमारे पास प्रतिमिदेत वी था पर मन में हर समय शंशय रतायर कपासन की दरापर काम करने में शंशय और ज़्यादा था क्योंकि मैं जब अपनों की बीच में आ रहा हूँ और यहां कुछ गलत करता हूँ तो मन में एक डर बैठा था कि हमने यहां लिया है तो मैं यहां कुछ ठीक कर पाऊं नहीं पता मैं क्या कर पाया आप सब लोगों का आशिरवाद मिलेगा, मागदशन मिलेगा और हम आगे और कुछ ठीक करेंगे इसी आशा के साथ मैं हमारे हिंदी संस्तान के अशोग जी, कुमावाद, मदन, शर्मा जी और सुभाज जी जिन्होंने यहां की यूनिट का लगबख सारा काम उन्होंने संभाला मैं उन सब का आभार, मैं किसी का नाम भूल भी रहा हूंगा थोड़ा भाउद भी हो रहा हूं उक्षन में तो राम सिंच जी मुझे आप माफ करेंगे क्योंकि आपका नाम ही भूल रहा था मैं और मंच का और दिन भर के जो हमारे सब वक्तागान जो जहां सरी पदा रहें सब का मैं दिल की अनंत गहराईयों से उनका अभिनंदम करता हूं और आशा करता हूं कि हम जब कभी जहां कभी याद करेंगे क्योंकि इस अंस्तान अब राजस्तान बर में हम इसके लिए कुछ प्रयाज करेंगे कि हम किसी प्रांत के इसकी दूसरे कोने में जाकर कभी संगोष्टी करें हो सकता है अगली संगुष्टी हम बाड मेर में जाएं और आप सब को कपासन वालों के मैं बस करके मैं कहादू कि आप सब लोग बाड मेर आईए दो दिन हमारे साथ रहिए आप वहां भी पदारेंगे ये सब कुछ जो अच्छा हुआ वो आपका है और जो कुछ कम्या रही ह हम सब मित्र उसको स्विकार करते हैं आप सभी का बहुत बहुत आपार दन्यवाद